सोयाबीन के भाव को बढ़ाने के लिए मध्य प्रदेश के किसान आंदोलन कर रहे हैं। किसानों की मांग है कि सोयाबीन के भाव छह हजार रुपये प्रति क्विंटल किए जाएं। किसानों द्वारा आगामी 16 सितंबर को बड़े स्तर पर आंदोलन की तैयारी की जा रही है। इसी बीच राज्य सरकार के प्रस्ताव के बाद केंद्र सरकार ने सोयाबीन को न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदी करने की स्वीकृति प्रदान कर दी है। इसके पहले केंद्र सरकार ने महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश में सोयाबीन की खरीदी न्यूनतम समर्थन मूल्य पर करने का निर्णय लिया था। सोयाबीन के भाव कम होने का सबसे बड़ा कारण देश में प्रचुर मात्रा में खाद्य तेलों की उपलब्धता है। पिछले दो तीन सालों के दौरान देश में खाद्य तेलों का लगातार आयात बढ़ता चला गया, जिसके कारण स्थानीय कृषकों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ा। यही कारण है कि पिछले तीन चार सालों से लगातार सोयाबीन के भाव बढ़ने की बजाय कम होते जा रहे हैं, जबकि दूसरी ओर सोयाबीन की खेती में लगने वाली लागत में लगातार वृद्धि हो रही है। पिछले वर्ष सोयाबीन के भाव अगस्त सितंबर माह के दौरान पिछले वर्ष सोयाबीन के भाव 5000 से 5500 रुपये प्रति क्विंटल थे, लेकिन इस समय ऑफ सीजन में सोयाबीन के भाव 4700 तक मंडी में मिल रहे हैं। किसानों की सबसे बड़ी दुविधा यह है कि सोयाबीन के भाव सीजन के दौरान क्या रहेंगे, इसी पर बवाल मचा हुआ है। किसान वर्ग प्रदेश भर में आंदोलन पर उतारू है। छह हजार रुपये प्रति क्विंटल के भाव की मांग किसानों ने सरकार के सामने रखी है, जबकि सरकारी समर्थन दाम चार हजार आठ सौ बानवे रुपये का घोषित है। राज्य सरकार ने सोयाबीन को सरकारी मूल्य पर खरीदने का प्रस्ताव पास करके केंद्र को भेजा, जहां से समर्थन मूल्य पर खरीदी की स्वीकृति हो गई है, लेकिन किसान इससे संतुष्ट नहीं है। सोयाबीन के भाव को लेकर किसानों ने कहा, सोयाबीन के वर्तमान भाव नहीं, यह धोखा है। आज से सात साल पहले सोयाबीन 6000 से 6500 बिक रही थी, लेकिन भाव को लेकर किसानों के साथ छल किया जा रहा है। इस समय सोयाबीन के दाम 4000 से 4500 रुपये ही मिल रहे हैं। उन्होंने कहा, सरकार कहती है किसानों की आय दोगुनी कर देंगे। देश के भंडार भरने वाले किसानों को उपज की कीमत पूरी मिलनी चाहिए। किसानों को सोयाबीन के लाभकारी भाव छह हजार रुपये प्रति क्विंटल चाहिए। सोयाबीन की फसल अगले महीने बाजार में आएगी। अभी मंडी में सोयाबीन 3800 से 4500 रुपये प्रति क्विंटल के भाव से खरीदी जा रही है, जबकि सरकार ने सोयाबीन का समर्थन मूल्य चार हजार आठ सौ बानवे रुपये प्रति क्विंटल तय किया है, यानी MSP से भी कम दाम पर मंडी में सोयाबीन खरीदी जा रही है। इस बार सोयाबीन का बम्पर उत्पादन होने की संभावना है। ऐसे में किसानों की चिंता इस बात की है कि जब बाजार में फसल बिकने के लिए आएगी तो ये दाम और कम होंगे। मंडी में अभी सोयाबीन जिस रेट पर खरीदी जा रही है, यदि यही रेट रहा तो किसानों की लागत और मुनाफे में बेहद मामूली अंतर ही रहेगा। कुछ किसानों को तो लागत का पैसा भी नहीं मिल पाएगा। इसे लेकर किसानों ने बताया कि पिछले एक दशक में कीटनाशक और बीज से लेकर हर वस्तु के दाम बढ़ चुके हैं।
फसल की लागत हर साल बढ़ती जा रही है, लेकिन उतने दाम नहीं मिलते। आइए आपको बता दें कि क्या है किसानों की प्रमुख मांगे। किसने की प्रमुख मांग यह है कि स्वामीनाथन आयोग की सभी सिफारिश को तत्काल स्वीकृति दी जाए, पाम तेल पर आयात ड्यूटी बढ़ाई जाए, आयात निर्यात नीति पर फिर से निर्धारण हो, घरेलू फसलों की पैदावार के समय आयात नहीं किया जाए, मुख्यमंत्री ट्रांसफार्मर अनुदान योजना फिर से शुरू की जाए, टूटे तार पोल बदले जाएं, नर्मदा पाइपलाइन से वंचित क्षेत्र में लाइन बिछाई जाए, इससे उन नदियों में सूखाग्रस्त क्षेत्र की सिंचाई व्यवस्था बढ़ाई जाए। दरअसल सोयाबीन के दाम इंटरनेशनल मार्केट पर डिपेंड करते हैं, इसका डोमेस्टिक कंजम्पशन बेहद कम है। पिछले सालों में इसका यूज बढ़ा है, मगर इतना नहीं कि किसान मार्केट प्राइस को कंट्रोल कर सके। कृषि जानकारों के मुताबिक देश में सोयाबीन oil का प्रोडक्शन 17 से 18 परसेंट है। अब सोयाबीन oil की बजाय पाम oil का ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है। पहले पाम oil पर import ड्यूटी 35 फीसदी थी, जो अब 5 फीसदी है। सरकार को पाम oil पर लगने वाली import ड्यूटी को बढ़ाना चाहिए। सरकार जिस तरह से import ड्यूटी घटा रही है, उससे ऐसा लगता है कि वह America, Argentina, Malaysia, Indonesia, Brazil के किसानों को प्रमोट कर रही है और देश के किसान को नज़रअंदाज कर रही है। किसानों को सोयाबीन के सही दाम नहीं मिल पा रहे हैं, इसके पीछे ये भी एक बड़ी वजह है। Bureau report, Market Times TV.